यह दंतुरित मुस्कान के बाद अब दूसरी कविता है फसल। फसल क्रॉप आप लोग जानते होंगे। और सबसे पहले इस कविता में कवि कहना क्या चाहता है, इस विषय वस्तु पर हम चर्चा करते हैं। स्टूडेंट्स, आप सभी जानते ही हैं, आमतौर पर यह देखने को मिलता है समाज में कि कोई भी व्यक्ति जो सफल होता है तो उस सफलता का श्रेय नाम किसका होता है? उस व्यक्ति का होता है। सफलता का श्रेय उस व्यक्ति को मिलता है। अच्छा, आप लोग फ़िल्म देखते हैं कि नहीं देखते हैं? फ़िल्मों में आप लोगों ने देखा होगा कि जब कभी कोई डांस होता है, है ना, किसी भी सॉन्ग पर जब डांस होता है तो उस डांस में जो डांसर होते हैं तो हीरोइन के सिमिलर सभी जो लेडीज़ हैं वो डांस करती हैं। स्टेप जो सभी के स्टेप जो तो एक जैसे होते हैं। केवल फोटोग्राफर उस डांस में हीरोइन को फोकस करता है, यह बात सही है। और नाम क्या है, किसका नाम होता है? उस हीरोइन का होता है। बहुत बढ़िया डांस किया है। कोई पिक्चर फेमस होती है तो नाम किसका होता है? भाई उस डायरेक्टर का बता दिया जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा उस हीरो का बता दिया जाएगा, नाम ले दिया जाएगा, हीरोइन का ले दिया जाएगा, बस। तो पहले तो क्या हीरो हीरोइन और या डायरेक्टर का हो सकता है, लेकिन डायरेक्टर से भी कहीं ज़्यादा उस हीरो का या उस हीरोइन का नाम लिया जाता है। बच्चों, उस फ़िल्म में क्या है, सबसे पहले स्टोरी होती है, एक थीसिस लिखी जाती है। अब उसमें क्या जो स्टोरी होगी, स्टोरी के बाद में उसको जो डायलॉग्स लिखने वाला है, है ना, फिर उसके बाद और पात्रों का जो एक्टर्स का जो चूज़ करने वाला हो गया, डायरेक्टर हो गया, वो ठीक है। एटमॉस्फेयर होता है, उसमें जो सॉन्ग होते हैं तो सॉन्ग राइटर होता है, फिर सॉन्ग को कंपोज, उसका कंपोजिशन करने वाला होता है, तो जो से जो वहाँ पर कंपोज करेगा उसको वो हो जाएगा। तो कहना चाहिए इसके बाद फिर उसे, उस एक्टर को और एक्ट्रेस को क्या है, सजाने धजाने वाले हो गए। तो तरह तरह के लोग, कई लोगों का जो है एक कंपोजिट रिस्पांस होता है कि वो पिक्चर क्या होती है, पॉपुलर होती है, ठीक है। लेकिन नाम किसका होता है, उस हीरो या उस हीरोइन का होता है, ठीक है। तो इस पाठ में फसल पाठ की बात अभी कर रहे थे और पता चलेगा आप लोग कहेंगे सर कहाँ ये फिल्म जगत में चले गए। अरे फिल्म जगत में नहीं, क्रिकेट जगत में चाहिए, चाहे किसी भी जगत में चाहिए, खेल जगत में चलिए, उसमें चलते हैं। कोई भी बच्चा है, छोटा सा बच्चा है, जैसे आज कोई व्यक्ति क्या किसी ऊँचे रैंक पर पहुँच गया तो सबसे पहले उसकी मम्मी ने उस बच्चे को पापा का रिस्पांस हो गया, उसके घर में जो उसके छोटे भाई बहन हो सकते हैं, उसके परिवार के जो चाचा चाची दादा दादी जो लोग हो सकते हैं, मामा मामी, इनका योगदान योगदान हो जाएगा, स्कूल का हो जाएगा, दोस्तों का हो जाएगा। तो सभी के कंपोजिट रिस्पांस के चलते चलाते जो है, उसके एफर्ट्स के चलते चलाते वो वह बच्चा आगे जा कर के और बड़ी ऊंचाइयों तक पहुँच जाता है। और जब क्या है पॉपुलर हो जाता है तो नाम केवल उसी का होता है। तो कभी इस कविता के माध्यम से, फसल के माध्यम से केवल इतनी सी बात कहना चाहता है कि फसल के निर्माण में किसी एक का योगदान नहीं है। फसल के जो फसल बन, जो तो उगती है, उगी उगी हुई उस फसल में क्या है, पक करके तैयार होने के बाद जो फसल आती है उसमें कई कई हाथों का, नदियों के पानी का, हवा का, सूरज का, पता नहीं किसका किसका जो तो एक कम जो तो सहयोग होता है, तब कभी जो तो फसल तैयार होती है। स्टूडेंट्स, इस पोएम को शुरुआत करने के पहले, इस पढ़ने के पहले थोड़ा हम चर्चा करते हैं। आप लोगों ने पढ़ा होगा फोटोसिंथेसिस।
तो what is photosynthesis? Photosynthesis क्या है? प्रकाश संश्लेषण क्या है? आप लोगों को साइंस में आप लोगों ने पढ़ा होगा ना कि फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण पौधों के भोजन बनाने की प्रक्रिया है। अब फोटोसिंथेसिस में आपको मालूम है क्या होगा, क्या क्या मिलता है, आप सभी को मालूम है। इसमें क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ठीक है, एच टू ओ हो गया, पानी हो गया, ठीक है। इसके बाद क्या है, प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, सूरज की रोशनी हो गई, एंड क्या है, क्लोरोफिल हो गया। तो कहना चाहिए इन सभी के मिलने के बाद, किसके मिलने के बाद, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, पानी, सूरज की रोशनी, सूरज का प्रकाश हो गया, है ना, और क्लोरोफिल हो गया। क्लोरोफिल क्या है, हरे पेड़ पौधों की पत्तियों में पाया जाना वाला क्या है, पाया जाता है, एक पिगमेंट होता है, उसको क्लोरोफिल बोलते हैं। तो बच्चों बात यहाँ पर ये हो गई, ये चार जब मिलते हैं, इन चारों के मिलने से पेड़ यहाँ पर क्या है, पेड़ों में क्या है, भोजन बनता है। और इसके बाद क्या होता है, ग्लूकोज बनता है, ऑक्सीजन बनती है और एनर्जी जनरेट होती है। ठीक है, ये चीज आप लोगों ने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा। Six, six C O two plus यहाँ पर सी ओ टू हो जाएगा, प्लस एच टू ओ हो जाएगा, प्लस क्या C six H twelve O six हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा, ओ टू हो गया, प्लस एनर्जी। इसको बैलेंस आप कर सकते।
तो यहाँ पर CO2 हो गया और प्लस गया यहाँ पर क्या, यहाँ पर ट्वेल्व ट्वेल्व हो गया एच टू होता है शायद। यहाँ पर सी से, यहाँ पर six C O two plus twelve H two O plus plus यहाँ पर हो जाएगा सनलाइट हो जाएगा, क्लोरोफिल हो जाएगा, फिर सी सिक्स बनेगा बनेगा क्या? C six H twelve O six plus यहाँ पर ओ टू बन जाएगा, ऑक्सीजन बन जाएगा, एनर्जी निकलेगी। बैलेंस कर लेंगे आप लोग। होता है क्या, मुझे जो बताना अपने विषय वस्तु पर मैं ये बताना चाहता हूँ, इन सभी के चारों के मिलने से ग्लूकोज बन गया, ऑक्सीजन बनी और क्या है, साथ में एनर्जी जनरेट हो गई, एनर्जी बन गई। और उस एनर्जी से क्या है, उस पूरे पेड़ का पोषण होता है। उस पेड़ की जड़ का, उस पेड़ की पत्ती का, उस पेड़ के तने का, उस पेड़ के फूल का, उसके बीज का, हर पेड़ का जो है पूरा का पूरा पोषण होता है। सबने कह दिया कि पेड़ हरा भरा है। हरा भरा क्यों है? मस्त पेड़ है, बहुत अच्छा पेड़ है। क्यों मस्त है, क्यों अच्छा है? किसी एक का योगदान नहीं है। कोई कह दे कि उसमें पानी डाला, हम डा, पानी डालते हैं नहीं, पानी का नहीं। कोई कहते मिट्टी हम चढ़ा दे तो मिट्टी बस पे नहीं होता है। ठीक है, तो राइटर यहाँ पर फसल के माध्यम से केवल इतना बताना चाहता है कि जो फसल किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व के निर्माण में कई लोगों का योगदान होता है। यह बात और है कि जब व्यक्ति वह सफल हो जाता है तो सभी उसे ही जानते हैं। प्रत्यक्ष रूप में वास्तव में उसी का नाम होता है, लेकिन उसे मालूम होता है कि मेरे इस मंजिल तक पहुँच तक पहुँचने में कितने लोगों ने सहयोग किया है। अपनी विषय वस्तु पर आते हैं। अब अब अपनी विषय वस्तु पर आते हैं बच्चों, देखिए तो फसल में इस कविता का वाचन करते हैं और इसके बाद इसकी व्याख्या करते हैं। एक के नहीं, दो के नहीं, ढेर सारी नदियों के पानी का जादू। एक के नहीं, दो के नहीं, लाख लाख कोटि कोटि हाथों के स्पर्श की गरिमा एक की नहीं।
एक की नहीं, दो की नहीं, हजार हजार खेतों की मिट्टी का गुणधर्म फसल क्या है? और कुछ तो और तो कुछ नहीं है वह नदियों के पानी का जादू है वह। हाथों के स्पर्श की महिमा है, भूरी काली संदली मिट्टी का गुणधर्म है, रूपांतरण है सूरज की किरणों का, सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का। कवि फसल के बारे में बताते हुए कहते हैं कि फसल है क्या? फसल में एक या दो नदी का पानी नहीं होता, इसमें ढेर सारी नदियों के पानी का प्रभाव होता है। इसमें किसी एक हाथ या दो हाथ के स्पर्श से, के महत्व से फसल नहीं बनती। फसल के निर्माण में लाखों करोड़ों हाथों का योगदान होता है। कवि कहते हैं कि फसल में एक दो नहीं बल्कि हजारों हजारों खेतों की मिट्टी का गुणधर्म, उसकी क्वालिटी उसमें समाई हुई, मिट्टी का रस उसमें समाया हुआ है। तो कवि कहते हैं कि आखिरकार फसल है क्या? और फिर क्वेश्चन करते हुए खुद कहते हैं कि फसल कुछ भी नहीं, उसका अपना कोई अकेला कुछ अस्तित्व नहीं है, बल्कि क्या है, फसल में अनेक नदियों के पानी का जादू है। फसल में अनेक हाथों के स्पर्श का महत्व है। फसल में भूरी काली दोमट मिट्टी के गुणधर्म समाये हुए हैं। फसल में सूरज की किरणें, रूपांतरण, रूपांतरण होता है चेंज। आप लोगों ने पढ़ा होगा कि फिजिकल वहाँ पर क्या है, यहाँ पर एनर्जी है, है ना, केमिकल एनर्जी में चेंज होती है, केमिकल जो तो फिजिकल में चेंज होना, इस तरीके से चेंज ऑफ एनर्जी साइंस में पढ़ा होगा आप लोगों ने। तो यहाँ पर क्या है, जो चेंज रूपांतरण है किरणों का, किरणें यहाँ पर क्या है, चेंज हो रही हैं, एनर्जी में कन्वर्ट हो रही हैं। सूरज की रोशनी का एनर्जी में परिवर्तन है। फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो तो से एक उन किरणों का एनर्जी में कन्वर्ट होने की प्रोसेस से प्रक्रिया है। और फसल में क्या है, सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का, और हवा आकर के क्या है, थिरकती हुई जो हवा है, बहती हुई हवा है, आकर के यहाँ पर क्या है, सिमट जाती है। मतलब क्या है, भोजन निर्माण की प्रक्रिया में क्या जो आपको मैंने बताया कि कार्बन डाइऑक्साइड क्या करके मिल जाती है, तो यहाँ पर उसे कवि ने क्या कह दिया कि इसमें हवा जो है तो थिरकती हुई हवा, चंचल हवा यहाँ पर आकर के एक सिमट करके और क्या है, इसमें पानी के साथ में मिल करके और सूरज की रोशनी के साथ में मिल करके और क्लोरोफिल के साथ में मिल करके, और ये हवा क्या है, भोजन निर्माण की प्रक्रिया में क्या संक जो सिम क्या सिमट करके रह जाती है। आशय केवल इतना है कि फसल का निर्माण किसी एक नदी के पानी के बलबूते नहीं होता, किसी एक दो हाथ के स्पर्श से या मेहनत से फसल का निर्माण संभव नहीं है। किसी एक मिट्टी के द्वारा भी फसल का निर्माण नहीं हो सकता। उसके लिए कभी कहते हैं कि अनेक नदियों का पानी चाहिए, अनेक लोगों की मेहनत चाहिए, उनके क्या है स्पर्श चाहिए, मेहनत चाहिए, और डिफरेंट टाइप्स की क्या मिट्टी चाहिए फसल निर्माण के लिए। आपको मालूम ही है, अगर आप लोगों ने एस एस टी में पढ़ा होगा कि कुछ क्रॉप्स होती हैं, है ना, उसके लिए उसके लिए ब्लैक सॉइल चाहिए, है ना। तो अलग-अलग क्या है मिट्टियाँ होती हैं, जिसमें क्या अलग-अलग मिट्टी के आधार पर क्या होता है, जिसमें उसकी फसलें अलग-अलग पैदा होती हैं। किसी के लिए काली चाहिए तो किसी के लिए दोमट चाहिए तो किसी के लिए, है ना, अलग-अलग तरह की मिट्टी चाहिए फसल। तो कवि ने यहाँ पर बताया कि ये फसल क्या है, रूपांतर है सूर्य की किरणों का। यहाँ पर सूर्य की किरणें जो होती हैं किसमें, वहाँ पर चेंजेज आता है, है ना, केमिकल चेंजेज आ जाता है वहाँ पर क्या है, और फिजिकल में से केमिकल में चेंज, यहाँ पर ये सभी चीज़ें हैं, तो क्या है फिजिकल से केमिकल चेंजेज में आएगा, किसमें आएगा कि अब आप बताइए, आप लोग क्या है साइंस आप लोग पढ़ते हैं, तो इसमें क्या रूपांतरण हो रहा है केमिकल यहाँ पर भाई क्या है ग्लूकोज बन रहा है, तो सूरज की किरणें हवा के साथ में मिलकर के और क्या है पानी के साथ में मिलकर के क्लोरोफिल के साथ में मिलकर के भोजन निर्माण का काम करते हैं। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया संपादित होती है। तो कुल मिलाकर के कवि के कहने का आशय यहाँ पर यह है कि फसल में सभी का योगदान होता है, सभी का सहयोग होता है, तब फसल अपने अस्तित्व में आती है। ठीक है, इस कविता के माध्यम से जैसे कि मैंने पहले बताया कि यहाँ पर कवि क्या है, यही बताना चाहता है कि कोई भी व्यक्ति है अकेले नहीं कहते, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, कोई अकेला कुछ नहीं कर सकता, इसलिए आदमी समाज में रहता है, सभी के सहयोग साथ में काम करता है और सबके सहयोग से ही काम बनता है। इसे अगर इस रूप में भी देखा जाए तो देख सकते हैं कि जब किसी के अकेले कोई भी है, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, मतलब अकेला व्यक्ति कोई कुछ नहीं कर सकता। और अब अगर सभी ने क्या है, जने जने की लाठी और एक जने का बोझ, थोड़ा थोड़ा सभी के सहयोग से क्या होता है, एक व्यक्ति का क्या है काम बन जाता है। ऐसा हमारे पूर्वजों ने कहा है, लोकोक्तियों में ऐसा कहा गया है। अब आते हैं अपने क्वेश्चन आंसर पर कि कवि के अनुसार फसल क्या है। क्वेश्चन फर्स्ट है, सेकंड है, कविता में फसल उपजाने के लिए आवश्यक तत्वों की बात कही गई है, वे आवश्यक तत्व कौन कौन से हैं? फसल को हाथों के स्पर्श की गरिमा महिमा कह करके कवि क्या व्यक्त करना चाहता है? और चौथा है, भाव स्पष्ट कीजिए। रूपांतर है सूरज की किरणों का, सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का। तो बच्चों इसके क्वेश्चन आंसर में चलते हैं और प्रश्नोत्तर में देखते हैं। पहला प्रश्न है, कवि के अनुसार फसल क्या है? तो कवि के अनुसार फसल नदियों के पानी का जादू है, हाथों के स्पर्श की महिमा है, मिट्टी का गुणधर्म है, सूरज की किरणों का तेज है और हवा का थिरकन है। फिर से आपको बता दें कि कवि के अनुसार क्या है, फसल क्या है? नदियों के पानी का जादू है, हाथों के स्पर्श की महिमा है, मिट्टी का गुणधर्म है, सूर्य की किरणों का तेज है और हवा की थिरकन है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, कविता में फसल उपजाने के लिए आवश्यक तत्व की बात कही गई है, वे आवश्यक तत्व कौन-कौन से हैं? तो देखिए, कविता में फसल उपजाने के लिए आवश्यक तत्वों की बात कही गई है। इनमें से मिट्टी में उपस्थित क्या पोषक हो गए तत्व हो गए, सूरज की किरणें हो गई, पानी हो गए, हवा हो गए। ये सभी फसल उपजाने के लिए आवश्यक तत्व हैं। इनके साथ ही किसानों की मेहनत भी उतनी ही जरूरी होती है। तो क्या हो गया, मिट्टी में उपस्थित पोषक तत्व हो गए, सूरज की किरणें हो गई, पानी हो गया, हवा हो गई, ये तत्व तो हैं ही, लेकिन इसके साथ साथ क्या हो गया, किसानों की मेहनत भी उतनी ही जरूरी होती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, फसल को हाथों के स्पर्श की गरिमा और महिमा कह करके कवि क्या व्यक्त करना चाहता है? तो फसल को हाथों के स्पर्श की गरिमा और महिमा कह करके कवि यह व्यक्त करना चाहता है कि किसानों की महत्ता को उजागर करना, किसानों के महत्व को यहाँ पर कवि क्या उजागर करना चाह रहा है, बताना चाह रहा है। उजागर करने का मतलब बताना। कवि यहाँ पर किसानों के महत्व को बता रहे हैं। देखिए, कोई भी देश या समाज फसल के बिना नहीं रह सकता और बिना किसान के फसल नहीं उग सकती।
इसलिए किसानों के हाथों का जादू हम सबके जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, भाव स्पष्ट कीजिए। रूपांतर है सूरज की किरणों का, सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का। तो बच्चों, इन पंक्तियों में फसल उपजाने से में क्या है, फसल को उपजाने में क्या है, सूरज की किरणों का तथा हवा के योगदान को दर्शाया गया है, बताया गया है कि फसल उगाने के लिए सूरज की रोशनी की आवश्यकता होती है, फसल उपजाने के लिए यहाँ पर हवा की जरूरत होती है। तो फसल प्रकृति से अपना भोजन प्राप्त करती है। सूरज की किरणें अपनी ऊष्मा प्रदान कर फसल को पकने में मदद करती हैं, तो वहीं हवा की मंद गति फसल के बढ़ने में सहायक है। बात ये भी क्या है, बहुत अच्छी बात यहाँ पर है कि फसल के भोजन बनाने की प्रक्रिया पर अभी हम चर्चा कर रहे थे, तो भोजन को बनाने की प्रक्रिया में तो क्या है, आवश्यक है ही, लेकिन अगर क्या है, फसल अगर तैयार हो गई तो फसल अगर क्या है, उसमें क्या दाने आ गए, उसमें फल आ गए, अब उसे पकना है, तो पकने के लिए क्या है, सूरज की तेज रोशनी उसे आवश्यक है, और साथ में क्या आवश्यक है, हवा भी उसे चाहिए। तो इस तरीके से क्या है, कवि ने यह भाव व्यक्त का, करने का प्रयास किया है कि कोई भी व्यक्ति है, अगर क्या है, उसे परिपक्व होना है, पकना है, तो किसी न किसी प्रकार प्रकाश स्रोत से, ज्ञान पुंज से, उसी के सहारे में, उसके आश्रय में उसे जाना चाहिए। ठीक है, जैसे पेड़ों पौधों के फल, फलों को पकने के लिए क्या है, उसे सूरज की रोशनी की आवश्यकता पड़ती है। वैसे क्या है, हमें अपने जीवन में परफेक्ट होने के लिए किसी न किसी व्यक्ति की आवश्यकता है, ज्ञान उपदेश जो भी है उसकी आवश्यकता है अवश्य पड़ती है। तो बच्चों, इस तरीके से ये आपका चैप्टर पूरा हुआ, फसल।
और इनकी दोनों कविताएँ, यह दंतुरित मुस्कान और फसल के क्वेश्चन आंसर पूरे हो गए। थैंक्स स्टूडेंट्स, आप लोग अपनी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करके और हमें बताइएगा। Okay, good day.